हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? आज हम लेकर आए हैं mango ice cream. तो इसके लिए हमें कुछ भी नहीं करना है, ओनली ना इसमें हमें आग जलाने की ज़रूरत, ना कोई मिल्क पाउडर, ना कंडेंस मिल्क, किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और 5 मिनट में आप इस आइसक्रीम कुल्फ़ी को तैयार कर लेंगे। पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को करें शेयर। यहाँ पर हमने दो आम लिए हैं। आम बाज़ार में काफ़ी आ रखे हैं आजकल, तो यहाँ पर हमने इनको अच्छे से धोकर छील लिया है। अभी कट कर लेते हैं। बहुत ही इजी रेसिपी है दोस्तों, लेकिन जब आप इसे आइसक्रीम बनाएंगे और फटाफट से इतनी टेस्टी लगती है कि आपको इतना टेस्ट आने वाला है कि आप ये कहेंगे कि पहले आपने क्यों नहीं बताया। अभी आम को काटते समय हमेशा इसी तरह से कट लगाना चाहिए। इससे क्या होगा, आम बहुत ही आसानी से कट जाते हैं। इनका जो पल्प है बड़ी आसानी से हम निकाल लेंगे। अभी इनको सारे पल्प को हमें इसी तरह से निकाल लेना है। बिल्कुल आम मेरा ये येलो है और काफ़ी मीठा भी है। तो आप जब आइसक्रीम के लिए आम ले तो मीठा हो वो तो ज़्यादा टेस्टी बनेगी। तो थोड़ा सा ध्यान से, बिल्कुल पका हुआ मैंगो होना चाहिए। अभी ये गुठली को रख देते हैं साइड में और दूसरे भी आम को इसी तरह कट कर लेते हैं। करीब यहाँ पे हमारे दो मैंगो लगे हैं। एक आम से भी आप आराम से बना सकते हो इसे और फटाफट से आपकी ये कुल्फ़ी, मैंगो कुल्फ़ी तैयार हो जाएगी। कुछ भी आप इसमें ज़्यादा डालने की ज़रूरत नहीं और टेस्ट इसका इतना क्रीमी टेक्सचर आता है दोस्तों, बहुत ही टेस्टी लगती है, बहुत ही बेहतरीन। मैं ज़्यादातर इसको बनाती हूँ गर्मियों में, तो बच्चे काफ़ी इंजॉय करके खाते हैं। बाज़ार से लाने की कभी ज़िद नहीं करेंगे बच्चे जब आप इस तरह से बच्चों को घर में ही बना कर देंगे। तो यहाँ पर हमने इसका भी पल्प अच्छे से निकाल लिया है और इसको रख देते हैं साइड में, बाद में फेंक देंगे। तो यहाँ पर हमने क्या करना है, एक जार ले लेना है। अच्छे से इसको हमने कट कर लिया है। हाथ में धो के आ रही हूँ, सॉरी सॉरी तो थोड़ा टाइम लगता है। <clears throat> तो यहाँ पे हम इसको एक जार में कर लेंगे, ग्राइंडर जार में। अच्छे से इसका सारा जूस वूस इसमें डल जाना चाहिए, वेस्ट नहीं होना चाहिए। और करीब यहाँ हम एक कप चीनी लेंगे, क्योंकि दोस्तों जब भी हम कोई आइसक्रीम या कुल्फ़ी बनाते हैं तो उसमें हमें चीनी की मात्रा ज़्यादा रखनी चाहिए। तो यहाँ पर हमने लिया है हाफ ग्लास दूध, चार से पाँच ली है हमने काजू। अगर आपके पास काजू ना हो तो कोई बात नहीं, आप स्किप कर सकते हैं। और चार से पाँच लिए हमने बादाम, क्योंकि गर्मी ज़्यादा पड़ रखी है तो हमने उसी क्वांटिटी में लिए है। तो ये क्या है, दो, एक कप हमने ली है चीनी करीब और दो चुटकी हमने लिया है इलायची पाउडर। थोड़े से जो ये पिस्ता है इसको हम गार्निश के लिए पीस लेंगे। आठ से दस हमने पिस्ता लिए है इसमें। तो इसको हमने इसमें से निकाल लेते हैं पाउडर को। तो इसे हम अलग ही रखेंगे, उसमें नहीं ग्राइंड करने वाले। अभी ये पेस्ट को हमने ग्राइंड कर लिया है। बारीक आप थोड़ा दरदरा रखें, जो ड्राई फ्रूट्स है इसके अंदर ये दरदरे रहेंगे।
और इसमें हमने हाफ़ कप मलाई भी डाली थी, वो मैं आपको बताना भूल गई।
तो यहाँ पे ये तैयार हो गया है। अभी यहाँ पे लेंगे हम लीची। लीची इसमें हमें ज़्यादा नहीं लेनी, चार से पाँच ही ओनली हम डालने वाले हैं। ओनली हल्की हल्की सी हम इनको काट तोड़ लेंगे, क्योंकि जब हम ये आइसक्रीम खाते हैं ना और बीच में लीची आती है तो बहुत ही कमाल का टेक्सचर आता है, बहुत ही टेस्टी लगती है। अगर आप चाहे लीची डालना तो डालें, नहीं तो आप इसको बिना लीची डाले भी इस आइसक्रीम को आराम से बना सकते हैं। तो यहाँ पे अच्छे से मैं इसको छील लूँगी, धो के मैंने इनको पहले ही रख लिया था। और चार से पाँच ही मैं इसमें लेने वाली हूँ, ज़्यादा नहीं। तो मैंने ओनली पाँच ली है। अब इनका ये पल्प निकाल लेते हैं। ऐसे ही हम इसको बीच में ऐड कर देंगे। तो जब इसको खाते हैं ना दोस्तों तो बहुत ही क्रीमी और टेस्टी टेक्सचर आता है। तो यहाँ पे हमने सभी को इस तरह से तोड़ लेना है। हाथों से भी आराम से टूट जाते हैं, आप नाइफ़ से भी काट सकते हैं। इसका अंदर का बीज निकाल लेना है और इनको टुकड़ों में कर लेना है। हल्के हल्के से ही बहुत सॉफ्ट होती है ये, तो आपको ज़्यादा ये नहीं है कि बिल्कुल बारीक करना है। चाहे तो आप इसे पीस कर भी उसमें डाल सकते हैं पेस्ट के अंदर, लेकिन पीसने के बाद इसमें वो टेस्ट नहीं आने वाला। अगर इसमें ये थोड़ा सा दिखेगी तो खाने में मज़ा ही आ जाता है, इसलिए थोड़ा आप इसी तरह से डालें। तो यहाँ पे हमने क्या किया है, छोटे छोटे से इनको हल्का सा कट कर लेंगे, ज़्यादा नहीं, क्योंकि ये बीच में हम डालेंगे इनको। तो यहाँ पे हमने इसको इस तरह से कट कर लिया है। तो यहाँ पे ऑलमोस्ट हमारा पेस्ट तैयार हो चुका है। हमने इसमें कुछ भी ज़्यादा ऐड नहीं किया है। और अगर आपके पास काजू ना हो तो आप खरबूजे के बीज ऐड कर सकते हैं, उससे भी काफ़ी अच्छा टेक्स टेक्सचर उभर कर आता है। ये मेरे पास कुल्फ़ी मोल्ड है। बाज़ार में आपको ये बहुत ही सस्ता मिल जाएगा, ज़्यादा महंगा नहीं रहता है ये। तो इसमें थोड़ा सा हम डालेंगे पहले पिस्ता, क्योंकि जब हम निकालें अपनी कुल्फ़ी को तो वो इसमें अच्छे से लग जाए और इसका टेस्ट डबल हो जाएगा इससे। तो यहाँ पे हमने थोड़ा थोड़ा डाल दिया है सभी में और अब इसमें डालेंगे हम जो पेस्ट है, सभी में थोड़ा थोड़ा इसको पेस्ट को भर देंगे सभी के अंदर आधा आधा करके।
तो थोड़ा थोड़ा इस तरह से डालते जाना है, गिर तो जाता ही है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, साफ़ कर देंगे बाद में। तो ऐसे ही आधा आधा ही करके हम डालेंगे, पूरा भी हमें नहीं डालना। तो इस वाले में भी सभी को इस तरह से हम भर देंगे। दोस्तों यकीन मानिए, आप जब ये कुल्फ़ी खाने वाले हैं ना, मैंगो कुल्फ़ी, तो मज़ा ही आ जाएगा। इसमें आपको ना कुछ सामान लाने की ज़रूरत, ना कुछ, आप घर में ही इसको बड़े आसानी से बना सकते हैं। और इसमें थोड़ी सी डाल देंगे लीची, सभी में दो दो तीन तीन बीच में, क्योंकि ये बीच में आएगी ना जब आप खाएंगे तो भाई मज़ा ही आ जाता है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करके देखना, बहुत ही टेस्टी लगेगी। अब सभी को हमने जितने भी ये पार्ट काटे थे सभी को हम इस तरह से इसमें ऐड कर देंगे। और जो बचा हुआ पेस्ट है वो भी इसमें अच्छे से भर देंगे ऊपर तक। थोड़ा थोड़ा सा यहाँ बीच में डालेंगे ड्राई फ्रूट्स, क्योंकि जब इसको खाएंगे हम तो टेस्टी काफ़ी लगती है। तो इस तरह से हमने थोड़ा सा पिस्ता और इसके बीच में डाल दिया है। और जो बचा हुआ पेस्ट है इनको भर देंगे सभी को इस तरह से। अभी बीच में हमारे ये जो ड्राई फ्रूट्स वगैरह आ गए हैं, अब इसको पूरा हम फुल कर देंगे सभी को अच्छे से यहाँ से सभी में डाल देना है। तो इसको दोस्तों मैंने पूरी ओवरनाइट के लिए मैं रख रही हूँ, शाम के टाइम में ये वीडियो शूट कर रही हूँ। आप चाहे तो तीन से चार घंटे के लिए रख सकते हैं, या फिर आपको पता है कोई गेस्ट आने वाला है तो आप इसे झट से बनाकर तैयार कर सकते हैं। इसमें आपको जो ना ज़्यादा समय आपका वेस्ट होने वाला है ना कुछ। और अगर मैं आपको याद दिला दूँ, अगर आपको पसंद आए मेरी वीडियो तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए आप मेरी वीडियो कहाँ से देख रहे हैं, काफ़ी अच्छा लगता है। अभी यहाँ पे क्या करना है, इनके ऊपर जो हम इनकी स्टिक है वो लगा देंगे। इनमें स्टिक आती है, सॉरी यहाँ पे मेरा हाथ आ गया, मैं मेरे को नहीं पता चला। तो इसके ऊपर ही हम ऐसे इस तरह से ऊपर ही रख देना है, कुछ भी नहीं करना इसमें। इस तरह से सभी पे हम ये लगा देंगे आराम से। और जो ऊपर का जो ये थोड़ा सा हमारा निकला हुआ है उसको हम साफ़ कर देंगे इस तरह से, थोड़ा सा डिप करते हुए बिल्कुल अच्छे से हमें इसे बंद कर देना है। इसमें कोई हमें फॉइल पेपर की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसके अंदर बर्फ़ नहीं जाएगा, ये अच्छे से कवर हो जाती है। तो इसमें ये फ़ायदा है, अगर कवर ना हो तो आप बिना उसके भी मोल्ड के भी आप इसे बना सकते हैं। कटोरी में डालकर उसके ऊपर फॉइल पेपर लगा दें और एक स्टिक लगा दें, तो कटोरी में भी आपकी ये बन सकती है, बिना स्टिक के भी आप इसे बनाकर खा सकते हैं।
जो कटोरी वाली आइसक्रीम होती है, बिल्कुल सेम वही टेक्सचर आने वाला है। जब आप इसको खाएँगे ना मैंगो कुल्फ़ी तो मज़ा ही आता, आ जाता है, क्योंकि आम सभी को पसंद होते हैं। किस किस के फेवरेट हैं आम? तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना, मुझे तो बहुत पसंद है और मैं तो बहुत ज़्यादा इन्हें खाना पसंद करती हूँ अलग अलग वैरायटी में डालकर। अभी इसको हम रख देते हैं फ्रिज में और कर देते हैं फ्रिज को बंद। तो यहाँ पर हमने फ्रिज को बंद कर दिया था। अब सुबह हो चुकी है तो दोस्तों अब हम निकाल लेते हैं और देख लेते हैं कि हमारी कुल्फ़ी कैसी जमी है। तो इसको कुल्फ़ी मोल्ड में से निकालना दोस्तों बहुत ही आसान होता है। मैं आपको तरीका दिखाऊंगी कैसे आपको निकालना है। तो यहाँ पे हमने इसको रख दिया है और पानी चला देंगे टैप इसके ऊपर। अंदर पानी बिल्कुल नहीं जाएगा क्योंकि इसका कवर इतने अच्छे से रहता है ढका हुआ, तो ये टेंशन ना ले कि हम धोए कभी अंदर पानी चला जाए, बिल्कुल नहीं जाने वाला है। करीब आपको एक से दो मिनट ही पानी चलाना है, ज़्यादा देर ज़रूरत नहीं है। और अभी आप इसको घुमा घुमा के निकालें, ना कि एकदम। अगर एकदम से निकालेंगे तो इसकी स्टिक बाहर आ जाएगी और ये अंदर ही रह जाएगी। आप देख सकते हो कितनी बेहतरीन हमारी ये मैंगो कुल्फ़ी तैयार हो गई है, सुपर। और खाने में तो दोस्तों इतनी टेस्टी लगती है कि आप भूल जाएंगे बाज़ार से लाना। बच्चे कभी भी घर में ज़िद नहीं करेंगे आइसक्रीम बाहर से मंगवाने की। मैं कभी भी बाहर से आइसक्रीम नहीं लाती हूँ, घर में ही बनाती हूँ हमेशा। इसमें अगर आप चाहे तो कंडेंस मिल्क का भी यूज कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे चीनी की क्वांटिटी काफ़ी बढ़ा दी थी तो उसकी ज़रूरत नहीं है। तो हल्के से ऐसे रोल करते हुए आप सभी को इस तरह से निकाल ले। तो यहाँ पर हो गई है हमारी मैंगो कुल्फ़ी तैयार। आप देख सकते हो कितनी टेस्टी और कमाल की लग रही है, बेहतरीन सुपर, बहुत ही कमाल की बनी है। मेल्ट बहुत जल्दी होती है आइसक्रीम, इसलिए फटाफट से हम इसको निकाल लेते हैं। वाओ, और बहुत ही क्रीमी टेक्सचर आया हुआ है दोस्तों, बहुत ही आपको भाने वाली है। और पसंद आए तो please please support my channel और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी इसका फ़ायदा उठा सकें। अभी इस तरह से राउंड राउंड करके सभी को हमने निकाल लेना है। वाओ सुपर। तो यहाँ पर हो गई है हमारी ये सारी कुल्फ़ी तैयार। तो यहाँ पे हमने क्या करना है, सभी को निकाल लेना है। इसका थोड़ा सा अंदर जूस रह गया, वो निकल गया, कोई बात नहीं इसे। अभी देखो आप, बहुत ही बेहतरीन हमारी ये मैंगो कुल्फ़ी हो गई है रेडी। तो चलिए खाने चलते हैं, बहुत ही मज़ा आने वाला है आज, बहुत ही टेस्टी और बिल्कुल बिना कोई हार्ड वर्क किए हमने इस कुल्फ़ी को तैयार कर लिया है दोस्तों। आप भी घर में बनाएं और इन्जॉय कीजिए। वाओ सुपर, बहुत ही बेहतरीन हमारी ये मैंगो कुल्फ़ी हो गई है तैयार। थोड़ा सा हम इस पर गार्निश कर देते हैं पिस्ता से। तो पिस्ता से गार्निश करने से बहुत ही कमाल की लगेगी। तब तक जब तक हमने पिस्ता को थोड़ा पीसा है तो ये थोड़ा सा मेल्ट हो गई, क्योंकि आइसक्रीम बहुत ही जल्दी मेल्ट हो जाती है और गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ रखी है। तो यहाँ पे हमने पिस्ता से गार्निश कर दिया है। जब आप इस तरह से ये आइसक्रीम किसी को भी खिलाएंगे, कुल्फ़ी सॉरी, तो फिर सभी बहुत खुश होएंगे। मैं आपको खाकर दिखाती हूँ। वाह, बहुत ही क्रीमी टेक्सचर आया हुआ है दोस्तों, बहुत ही टेस्टी और लाजवाब बनी है। आप भी बनाएं, एंजॉय कीजिए और पसंद आए तो प्लीज़ अपना प्यारा सा लाइक, कमेंट और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.